Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ आलू सूजी पोहे से बनने वाले बहुत ही आसान नाश्ते की रेसिपी। कभी भी जल्दबाजी में आप बहुत ही आसानी से इसे बना लोगे और आप इसे चाहे तो आठ दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आइए इस कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी को बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सर पॉट लिया है, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ हाफ कप पोहा। तो ये नॉर्मल पोहा है जो हम लोग घर में इस्तेमाल करते हैं, जो हल्का सा मोटा होता है। बहुत बारीक वाले पोहे का इस्तेमाल ना करें और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, इसे जब मैंने ग्राइंड कर लिया है तो ये इस तरह का दिख रहा है जैसे बारीक वाली सूजी होती है। तो बस हम इसे एक साइड पे रखेंगे। और अभी यहाँ पे मैंने लिया है दो छोटे साइज का कच्चा आलू, जिसका छिलका निकाल के मैंने अच्छे से वॉश करके लिया है। इसे हमें ग्रेट करना है। तो यहाँ पे मैंने ये बारीक वाली ग्रेटर ले ली है और इसे ग्रेट कर लेंगे। इसे ग्रेट करने के बाद हम दो से तीन बार अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे ताकि सारा स्टार्च निकल जाए। अगर नाश्ता आप कुछ टाइम के बाद बनाने वाले हैं तो इसे पानी में ही रखें और अगर तुरंत बनाने वाले हैं तो धो के सारा पानी निचोड़ के निकाल के रखें। तो यहाँ पे मैं इसे धोने के बाद पानी में डाल के रखी हूँ ताकि ये काला ना पड़े। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जब आपको नाश्ते में इसे डालना हो तो इस तरह से आप इसका सारा पानी निचोड़ के डालें तो ये इस तरह का खिला खिला आलू आपको दिखेगा। तो अभी मैंने यहाँ पे ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ दो हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। मिर्ची को हल्का सा भुन जाने दिया है और उसके साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा। गैस की फ्लेम को एकदम लो रखे फ्रेंड। और इसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच कलौंजी, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने अजवाइन ऐड किया है। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो छोटी चम्मच तिल। तो यहाँ पे तिल आप ज़रूर से ऐड करें, इससे स्नैक्स में बहुत अच्छा टेस्ट और साथ में क्रंच भी आता है। एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक्स ऐड की है। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। और अभी हम इन सब चीज़ों को थोड़ा सा भून लेंगे। तो गैस की फ्लेम को लो रखते हुए आप इस तरह से इसे चला के हल्का भून लें। हल्की हल्की सी खुशबू आने लगे, बस इतना ही हमें भुनना है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें भुन चुकी है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक कप पानी। जिस कप से मैंने आधा कप पोहा लिया था उसी कप से हम एक कप पानी डालेंगे। उसका डबल हमें पानी ऐड करना है, एक्स्ट्रा बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। आप मेजरमेंट के लिए एक कटोरा भी सेट कर सकते हैं। और अभी जो हमने आलू ग्रेट करके रखा था उसका सारा पानी निचोड़ के निकाल के मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। उबाल आने के बाद इसे एक से डेढ़ मिनट पकने दें ताकि आलू हल्का सा सॉफ्ट हो जाए।
और यहाँ पे आलू को पकते हुए लगभग एक मिनट हो चुके हैं तो इस टाइम पे मैं ऐड कर दे रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक के साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ एक से दो चुटकी हल्दी पाउडर। इससे हमारे नाश्ते का कलर बहुत अच्छा आएगा और अभी इन सब चीज़ों को मैंने एक बार मिक्स कर लिया है। और अभी इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक मुट्ठी भर के हरा धनिया। हरा धनिया आप थोड़ा ज़्यादा ऐड करें, इससे नाश्ता काफ़ी टेस्टी लगता है। और इसे मैंने मिक्स कर लिया है। आलू को पकते हुए लगभग एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। तो इस टाइम पे जो हमने पोहा पीस के रखा था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दे और इसे कंटिन्यू चलाते रहें। और अभी मैंने इसमें ऐड किया है एक चौथाई कप बारीक वाला रवा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस तरह का रवा होता है जो बारीक वही ऐड करें। अगर मोटा है तो उसे एक दो मिनट के लिए ग्राइंड कर लें। और बस इन सब चीज़ों को आप लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट पकाएं। आप देखेंगे कि थोड़ी देर में ही ये डो फॉर्म में आ जाएगी। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसे पकाते हुए मुझे लगभग दो से ढाई मिनट हो चुके हैं और ये पूरी तरह से डो हमारा रेडी हो चुका है। इस टाइम पे गैस स्टोव को मैंने बंद कर दिया है और यहाँ पे मैंने लिया है एक चॉपिंग बोर्ड। उस पर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के इस तरह से स्प्रेड कर दिया है ताकि जब हम इस पर डो रखें तो वो चिपके नहीं। और अभी इस टाइम पे जो हमने डो बनाया था वो इस पे हम डालेंगे और इसे हम शेप देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हम स्पेचुला की मदद से फैलाते हुए इसे स्क्वायर शेप देंगे। तो मैं आज इसे ट्रायंगल शेप में बनाने वाली हूँ। आप चाहें तो बॉल का शेप भी दे सकते हैं या फिर टिक्की के शेप में भी इसे तल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से इसे स्क्वायर शेप दे दिया है। स्क्वायर शेप देने के बाद पाँच से दस मिनट आप इसे इसी तरह से काउंटर टॉप पे छोड़ दें, ये अच्छे से सेट हो जाती है। और अगर आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख के सेट कर सकते हैं। और अभी हम इसे कट करेंगे। तो कट करने के लिए इस तरह से मैं इसे तीन भागों में सबसे पहले कट करूँगी। तो आप पहले इस तरह से मेज़रमेंट कर लें। और यहाँ पे देखें फ्रेंड, इस तरह से मैं इसे कट कर रही हूँ और ये चाकू में बिल्कुल भी नहीं चिपक रही, मतलब हमारा डो बिल्कुल परफेक्ट बना है। और इस तरह से पहले मैंने तीन भागों में इसे कट कर लिया है और फिर से हम इसे तीन भागों में कट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस बड़े से स्क्वायर शेप से मैंने पूरा नौ टुकड़ा कट किया है। और अभी ये जो छोटा सा स्क्वायर का टुकड़ा है उसे हम इस तरह से बीच से कट करेंगे और छोटा-छोटा सा ट्रायंगल शेप आपके पास निकल के आएगा। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को शेप दे देंगे। इस टाइम पे आप कट करने के बाद इसे एयर टाइट कंटेनर में डाल के डीप फ्रीजर में आठ दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। लेकिन मैं इसे आज ही फ्राई करने वाली हूँ, उसके लिए मैंने ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए। ऑयल को आपको तेज़ गर्म करना है और जितना स्नैक्स एक साथ आ सकता है आप डाल सकते हैं। ये बिल्कुल भी टूटती या चिपकती नहीं है। बस कम गर्म ऑयल में इसे बिल्कुल भी ना डालें फ्रेंड। इसे डालने के बाद आप थोड़ा सा सेट होने दें, उसके बाद आप इसे पलट सकते हैं। तो यहाँ पे देखें फ्रेंड, लगभग डाले हुए मुझे एक मिनट हो चुके थे तो मैं इसे पलट रही हूँ। एक बार पलटने के बाद आप थोड़ी थोड़ी देर पे उलटते पलटते हुए इसे फ्राई कर लें। चार से पाँच मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाती है। और यहाँ पे देखें इसका प्यारा सा गोल्डन कलर आ चुका है तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और बाकी के स्नैक्स को भी मैंने इसी तरह से तल लिया है।
और यहाँ पे देखें फ्रेंड कि ये कितना क्रिस्पी बना है, देखने में ये कितना सुंदर लग रहा है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.